अपने घर में एक बहुत अच्छी दवा है धनिया पत्ता थाइराइट की कोई भी बीमारी में सबसे अच्छी दवा धनिया पत्ता धनिय पत्य को चट्णी बनाओ, गरम पानी में मिला के पीओ थाइराइट की 40-40 सान पुरानी बीमारी 25-30 दिन में ठिक कर देता धनिया पत्ता जिनको थाइराइट की तकलीफ है सब को आप बताओ धनिय पत्ते की चट्णी गरम पानी में पिए चट्णी कैसे बनाना पीस लो पत्थर पे, मिक्सी में पीस लो उसमें नमक मिर्च कुछ नहीं डालना, धनिया पत्ता से, हाँ, और एक चम्मच चट्टी ही आदा गिलास पानी, दो चम्मच चट्टी ही एक गिलास पानी, इतना ही रोज पीलो, सुबह खाली पेट, थाइराइट की सारी बीमारी, हाइपर थाइराइडिसम, हाइपो थाइर और थाइराइड से होने वाला मोटापा, ये सब मिटा देता है धनिया पत्ता, ऐसे ही पुदीने का पत्ता है, पुदीने के पत्ते की चट्टी तवचा के किसी भी रोग में लगाओ, जैसे खाज है, खुजली है, दाद है, सुराइसिस है, इचियोसिस है, एक्जीमा है, स देने के पत्ते की चट्टी से मिट जाते है, अद्बुत है यह, ऐसे ही अपने गर में नीम का पत्ता, नीम का पत्ता मने मीठा नीम, मीठा नीम हम समझते कड़ी पत्ता है, जिसको कहते हैं, ये कड़ी पत्ता बहुत अद्बुत है, वाद के और कफ के सभी रोगों खेले, BP बढ़ गया कड़ी पत्ती की चट्टी मनाओ कड़ी पत्त आप जानते हो गुन-गुने पानी में पियो BP एकदम नॉर्मल कर दे कड़ी पत्त मीठा नीम कड़ी पत्त जो सब्जी में डालते हैं हम BP high नॉर्मल करता low है तो नॉर्मल करता खून अगर गाड़ा हो गया कॉलेस्ट्रॉल बढ़ गया पतला कर देता हूं कॉलेस्ट्रॉल कम करेगा ट्राइगिलिस्टाइट कम करेगा अद्मुते कड़ी पत्ता चाच में कड़ी पत्ता मिला के पीते रहो जिंदगी में कभी हर्ट अटेक नहीं आएगा कभी बीपी न सब अपने घर में है मैं कोई नई बात नहीं कह रहा हूं मैं सब वही कह रहा हूं जो हजारों साल से अपने घर में होके आई बस हमारे ध्यान में नहीं है क्योंकि हम डॉक्टर के चक्कर में भसे तो मैं आपसे बारवार कह रहा हूँ बीमारी से नहीं डॉक्टरों से बचो बीमारी से नहीं दवाओं से बचो बीमारी से नहीं ओपरेशन आदी से बचो और ये घर में जो दवाएं हैं इनका उपी जल्दी ज्यादा से ज्यादा घरों में ये बात अगर पहुंच जाए त लाख करोण रुपए साथ लाख करोण रुपए देश का बचे ये है